Hello students, welcome to my YouTube channel Buniyad-e-Urdu. Students, आज हम Ghalib ke khutoot ki adabi khidmat के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप प्लीज़ इस वीडियो को आखिर तक देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उर्दू अदब की नसरी सिन्फ़ Maktoob nigari में Ghalib ke khutoot को नुमायाँ मकाम हासिल है। बच्चों, मक-, Maktoob nigari का मतलब है ख़त लिखने का अमल, और नुमायाँ का मतलब यहाँ पर बहुत बड़ा है। Mirza Ghalib पहले फ़ारसी में खुतूत लिखते थे, मगर 1850 ईस्वी के बाद उन्होंने उर्दू में खुतूत लिखने शुरू किए। उर्दू नस्र में Ghalib की शोहरत उर्दू khutoot nigari की वजह से हुई। उनका नसरी सरमाया खुतूत हैं। उन्होंने अपने खुतूत में इल्मी व अदबी मसाइल पर इज़हार ख़याल किया है। Urdu-e-mualla और Ood-e-hindi उनके खुतूत के मजमुए हैं। उनके खुतूत बेहद दिलकश, तर्ज़ तहरीर निहायत सादा, सलीस और बामुहावरा है। बच्चों, तर्ज़ तहरीर का मतलब है लिखने का अंदाज़, सलीस कहते हैं आसान को। सादा khutoot nigari की ईजाद का सेहरा mirza Ghalib के सर है। Ghalib ने मुरासिले को मुकालमा बना दिया। बच्चे, मुरासिले का मतलब है ख़त और मुकालमा का मतलब है गुफ्तगू। Ghalib ke khutoot पढ़कर ऐसा लगता है कि दो आदमी एक दूसरे के आमने सामने बैठे आपस में बातें कर रहे हैं। उनके खुतूत में आमियानापन नहीं है। बच्चों, आमियानापन का मतलब है घटियापन, जिसको हम जहालत कहते हैं। गुस्से के इजहार में भी ज़राफ़त का पहलू पाया जाता है। उनके खुतूत में ज़राफ़त, तंज़ व मिज़ाह, मुरक्का निगारी, जुज़ियात निगारी और ड्रामायत की मिसालें पाई जाती हैं। बच्चों, जुज़ियात का मतलब है छोटी सी छोटी बात को तफसील के साथ बयान करना। मुरक्का निगारी का मतलब है तस्वीर कशी। तंज़ व मिज़ाह और ज़राफ़त का मतलब है हंसी मजाक।
खुतूत में तवील अलकाब व आदाब नहीं हैं। तवील का मतलब लंबा या लंबे हैं। अलकाब व आदाब कहते हैं एड्रेस को, जो हम ख़त के शुरू में लिखते हैं। उनके खुतूत में उनके खुतूत में सादगी, दिलकशी और दिल आवेज़ी है। बच्चों, दिल आवेज़ी का मतलब भी दिलकशी है, आप इसे खूबसूरती भी कह सकते हैं। खुतूत के ज़रिए गालिब ने तर्ज निगारिश की नई राह निकाली है। बच्चों, तर्ज निगारिश का मतलब है लिखने का अंदाज़। मिर्ज़ा को उर्दू नज़्म नस्र की तारीख़ में बुलंद और बेमिसाल मकाम हासिल है, जो बहुत कम शोरा और अदीबों के हिस्से में आया है। मिर्ज़ा ने khutoot nigari में अपना एक मुनफरिद मकाम पाया है। बच्चों, मुनफरिद का मतलब है सबसे अलग। Ghalib की khutoot nigari से जदीद उर्दू नस्र की बुनियाद पड़ी। उर्दू khutoot nigari की दुनिया में एक इनकलाब बरपा हो गया। उन्होंने बेतकल्लुफ़ बोलचाल की ज़बान में खुतूत लिखे। उनके मिजाज में शोखी कूट कूट कर भरी हुई थी। बच्चों, शोखी का मतलब शरारत है, जिसको आप बेबाकी भी कहते हैं। इसलिए हाली ने उन्हें हैवान ज़रीफ़ कहा है। उनके ज़बान में उनकी ज़बान में सादगी, शोखी और सलासत पाई जाती है। बच्चों, सलासत का मतलब है सफाई। मिर्ज़ा का अंदाज़ बयान पुर असर है। उनके खुतूत के दोनों मजमुओं को उर्दू अदब की तारीख़ में अहम मकाम हासिल है। ये खुतूत उर्दू अदब का लाफ़ानी सरमाया है। उनकी ज़राफ़त पाकीज़ा और निखरी हुई है। बच्चों, पाकीज़ा का मतलब है साफ़ सुथरा या साफ़ सुथरी। मुख्तसर ghalib ke khutoot में एक अदबी शान पाई जाती है। तो बच्चों, आज हमने mirza Ghalib ke khutoot ki adabi khidmat के बारे में पढ़ा। बच्चों, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।